Bihar में बच्चों पर मौत बनकर टूट रही चमकी बुखार यानी इंसेफेलाइटिस ने महामारी का रूप ले लिया है। बीमारी और मौत से निपटने में लाचार और नाकाम स्वास्थ्य व्यवस्था के बीच लोग दहशत में हैं। हालात कुछ इस कदर बन चुके हैं कि लोग अपने बच्चों को इस बीमारी से बचाने के लिए पलायन को मजबूर हो रहे हैं। vaishali जिले के हरवंशपुर में जहां एक ही टोले के पांच बच्चों की मौत हो गई और कई बच्चे अभी भी बीमार हैं, लोगों ने अपने घरों को छोड़ दिया है और अपने बच्चों को दूर दराज के रिश्तेदारों के यहाँ भेज दिया है। एक परिवार में दो बच्चों की मौत हो गई है, वहीं दो बीमार बच्चों को mujaffarpur S K C M H ने बेड नहीं होने की बात कहकर वापस भेज दिया। एक ऐसा भी परिवार है जिसके दो बच्चों की मौत होने के बाद परिवार पलायन कर दूसरे रिश्तेदार के घर चला गया।
तीन तीन बजे भोर में हमको बड़ा वाला अथी मतलब बड़ा वाला लड़का डेथ कर गया। उसके बाद बच्चा भी हमको पत्नी साथ में लेके गए थे, तो बचवा उतना ही था, तो वहाँ से लेकर जब चले ना, वहाँ से लेकर लाश लेके आए दूरा पर, जैसे दूरा पर रखते हैं लाश और रोआ काना हुआ और वैसे छोटा वाला गड़बड़ा गया। फिर हम उसको लेके लालगंज लेके भागे सब, वो भी लड़का हमको बारह बजे रात में वो भी डेथ कर गया।
क्या तो आपकी दो बच्ची भी थी, तो क्या वो अभी कहाँ है, क्या किए?
वो तो बच्ची तो यहाँ पूरा शोर हो गया, से बीमारी पटने वाला है, से यहाँ से बच्चा बच्ची जितना है सब लेके भागो भागो, सबके हटाओ ना तो सब मर जाएगा। तो पत्नी हमारा हमारा सब सरोजनी सब आया हुआ था, सास भी आया हुआ था, तो अपना पूरे लड़की के बच्चे हमारा वो अपना लड़की के लेकर के वो अपना लेकर चल गए नैहर। वहीं अभी सब नैहर में संस्था में है।
क्या आपके गांव के सारे बच्चे लोग को?
सारे बच्चे के लोग, सारे बच्चे भी गांव में भी है ही नहीं है, सारे बच्चा नहीं है गांव में, आदमी भी नहीं है, सारा लोग भागा हुआ है। वह दो चार मर्द है, एक आध दो गो लेडीज जो बर्दाश्ती है बर्दाश्त करके कैसा है, से हर जगह तो यही बात है, तो भागेंगे फिर कहाँ।
स्थानीय लोगों का आरोप है कि लगातार बच्चों के मौत के बाद भी स्वास्थ्य विभाग के किसी अधिकारी ने या किसी नेता ने हमारी सुध नहीं ली।
यहाँ जहाँ हम लोग खड़े हैं इस जगह पे चौदह बच्चे मर चुके हैं जो चमकी बुखार है उससे, और पूरे vaishali में ये आंकड़ा जो है मौत का बच्चों का, मासूम बच्चों का बीस तक पहुंच चुका है। और इतने अफसोस की बात है कि ना तो कोई जनप्रतिनिधि और ना ही कोई अधिकारी, ना बी डी ओ, ना सी ओ, ना सी एस, किसी को अभी तक किसी ने गांव को विजिट नहीं किया हुआ है और ना सुविधा जो चाहिए इन लोगों को मिल रहा है। ये यहाँ जाते हैं तो यहाँ हॉस्पिटल में भी प्रॉपर इंतजाम नहीं है, यहाँ से उनको रेफर कर दिया जाता है पट, mujaffarpur, वहाँ उनको ज़मीन पे रखा जाता है कि भाई बेड नहीं है हमारे पास में।
जहाँ तक है कि व्यवस्था की, तो जहाँ जहाँ जिस गांव में मृत्यु को सूचना मिलती है वहाँ कैंपिंग किया जाता है मेडिकल टीम के द्वारा। जैसे कि भगवानपुर में, हरिवंशपुर में किया गया और महुआ में भी कैंप किया गया। बहुत जगह जहाँ जहाँ पाया गया वहाँ वहाँ कैंप किया जा रहा है।
Bihar में महामारी का रूप ले चुके इस बीमारी को लेकर किसी को कुछ समझ नहीं आ रहा, न सरकार को और न ही अस्पताल को।